नमस्कार दोस्तों मैं आसी समिस्रा आप सभी का विन आई एस के इस ऑनलाइन प्रेटफॉर्म पर स्वागत करता हूँ आप सभी को जिस प्रकार मालूब है कि हमारी चर्चा भारत के संबैदानिक विवस्था को लेके हो रही थी जो मद्य प्रदेश PCS एक्जाम के लिए बहुत ही इंपोर्टन एक विसाय है जो यूनिट 5 के तहट सामिल है हमने कई सारे मुद्दों पर चर्चा अपनी कंप्रीट कर ली थी और विविन परिक्षाओं में किस-किस प्रकार से प्रशन पूछे गये हैं अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आज जो हमारी चर्चा होने वाली है वह है जो संसत की बिभीन समितियां होती हैं और संसदी जो कारवाही होती है उनके सम्मन्द में कौन से प्रस्ण पूछे जा सकते हैं बिभीन परिक्षाओं में कैसे प्रस्ण पूछे गए हैं उन समस्त बिंदों पर चर्चा करेंगे अब देखिए जो ये चर्चा हो रही है ये हमारी केवल PCS एक्जाम तक के लिए सीमित नहीं होती है जो MPPSC Pre है उसके तक सीमित नहीं रह जाती है बलकि ये बिभिन परिक्षा है चाहे वो ब्यापम की हो चाहे स्टेट की अन्य परिक्षा हो या फिर आपके इंडिया इस्तर क केंदर इस्तर की SSC एक्जाम हो वहां पर भी ऐसे टॉपिक भारत की संपैदानी विवस्ता के अंतरगत सामिल कर लिए जाते हैं और अन्य विविन स्टेट की जो PCS एक्जाम होते हैं उसके लिए भी एक मददगार टर्म होने वाला है तो चलिए अपनी चर्चा को आगे ब समेरी एक महत्रपून को देम माना जया वह मिनिरोव मिल मिल्स बाद लिए हो मैं मिल्स वाद 19 80 अगर मैं इनेरवा मिल्स की कि बात करूं तो मिल्स से आपको ध्यान में अच्छी किसी कंपनी की बात हो रही है किसी निगम की बात हो रही है मिनर्वा मिल्स लिम्टेड एक बैंगलूर की एक कपड़ा निर्मार कंपनी थी क्या हुआ था कि 42 मां संभिधान संसोधन होता है और उसके तहट कई सारे नियम बदल दिये जाते हैं कंपनी को लेके उद्योगों के स्थापना को लेके और ऐसे नियम बनाया जाते हैं कि जो कपड़ा निर्मार कंपनी होती है उनको क्या मिले वो अपने जो प्रोड़क्ट बनाए एक निश् सम्मंधित उसके वज़ा से हमारी कंपनी डूब गई है और उस पे सुप्रीम कोट अपना नीने फिर देता है और सुप्रीम कोट इसमें यह कहता है अपने नीने में कि अगद 368 के तहट जो बिदी बनाई गई थी 368 का खंड चार था जो संसद को एक विशेश सक्ति देता था संसद को संबिधान संसोधन की सक्ति प्रदान करता है संसोधन की सक्ति प्रदान करता था कि यदि नेति निर्शक तत्तों को लागू करने में थोड़ा बहुत अगर मूल अधिकारों का हनन भी होता है और अगर वो चीज आपकी अनुसूची नौ में सामिल है तो उस पर कोई भी कारवाही नहीं की जाएगी इसी को आधार मान के फिर सुप्रीम कोट ने अपना नहींने सुनाय और उसने 368 के घंड चार को निर्शित कर दिया अर्थाच बिदि सम्मत नहीं माना और उसको समाप्त कर दिया 368 को और ये कहा गया कि जो मूल्ठ हचा की संकल्पना है उसमें एक चीज और जोड़ दी जाती है वो है कि जो मूल अधिकार है अधिकार तथा नीतिने देर सकता अर्था DPSP वो क्या है एक दूसरे के पूराख है मत्तब एक दूसरे के संतुल है ना तो कोई जादा है ना तो कोई कम है इनको लागू इस प्रकार से किया जाएगा ताकि दोनों का क्या न हो बैलेंस बिगडे ना इन दोनों में संतुलन बना रहे यही नेने दिया गया था मिनिरवा मिलसबाद 1980 में तो यह हमारी पूरी चर्चा हो गई किसके में मिनिरवा मिलसबाद 1980 में सुप्रीम गोड ने अपनी कौन सी बात कही तो एक इंपॉर्टेंट प्रस्ण क्या हो सकता है पूछे गए हैं उन समस्त बिंदों पर चर्चा चलेगी तो चलिए पहले प्रस्ण से शुरू करते हैं हमारा पहला प्रस्ण है निम लिखित में से कौन सी संसिदी समित कारिपालिका को नियम विनिमय बनाने के लिए प्रत्ययोजित सक्ति से सम्मंधित है हमारे ऑप्सन है प्रत्ययोजन का मतलब होता है कि सक्तियों का उच्छ अधिकारी द्वारा प्रत्ययोजन होता क्या है पहले देखिए प्रत्ययोजन प्रत्ययोजन का अर्थ होता है कि अगर किसी उच्छ अधिकारियों को सक्ति प्राप्थ है सक्ति से ज़्यादा अच्छ सब्द होगा सक्ता उच्छ अधिकारियों को प्राप्थ है तो वो सक्ता किसको सौप दे अपने आधिनस्तों को सौप दे इसको आप उधारन से समझ ये के कलेक्टर को बहुत सारे काम दिये जाते हैं डियम को बहुत सारे काम दिये जाते हैं लेकिन वो काम वो स्वैम नहीं करता है बलकि अपने अनुभात के विभिन अधिकारियों को सौप देता है यही जो उसको सक्तियां सौपने का अधिकार प्राप्त हुआ है इसी को बोलते हैं सक्तियों का प्रत्ययोजन करना उसी के सम्मन्न में संसद में भी ऐसे कुछ कारे किये जाते हैं एक समित ही होती है जो इस प्रकार के कारियों को निगरानी रखते है वही प्रशन पूछा गया है तो इसका सही जवाब हो जाएगा हमारा option B आधिनस्त बिधान पर समित जो यह तै करती है कि जो सक्तिया दी गई है वो किसको प्रत्ययोजित की जाएंगे और ये कार किस प्रक प्षण निम्निकित में से कौन करते या करती है हमारे option है संसद द्वारा गठी तदर्थ समितिया option B जो दूसरा विकल्प है उसमें संसदी विभाग संबन्द है इस्थाई समितिया तीसरा है वित्त आयोग चौथा है वित्ती छेत्र के विधाई सुधार आयोग ये पाच लित्प्पि जा सकती है और संसद कीशार में जयसे'sट गोटाला हुआ तो कैसे हुई आपकी तदर्थ समिति घठित हुई तो तो क्या किया उसने एक निश्ची समय में अपने रिपोर्ट प्रसुत की और जो ऐसे उसका काम समाप्त हो गया तो वो समित क्या कर दी गई बंद कर दीजेगी लेकिन बीमा संबंदी बिद्दू संबंदी और दूर संचार संबंदी और कुछ मामले ऐसे होते हैं जो लगाता गविभिन प्रकार के कानुन में कौन कौन से धाराय जोड़ी जाए, जो बहतर रूप से कारी करें. तो क्या ये act बनाके समाप्थ हो जाएंगे क्या? जैसे ITA 2000 का आया उसमें आगे चलके संसोधन हुआ देखे डिजिटल भारत मिसन आया उसके बाद डिजिटल भारत अधनियम 2023 तो इसमें क्या हुआ कि डिजिटल जो अपनी संकल्वना थे उस पर क्या किया गया सुधार किया गया उसके नियम कानून में परिवर्तन किया गया यह जो निश्यर्ण के लिए होती हैं अब देखे ये दोनों तो होगे अब वित्यय आयोग की अगर बात करें तो वित्य संबंद भी प्रापधानों करता है जो अर्टिकल 280 की ताहद गटित होता है उसका इस खेटर से कोई लेदाने देना नहीं होता है तो यह क्या हो अगले प्रश्च पे आते हैं, हमारा अगला प्रश्ण है भारत के नियन तरक महालेखा परिछछ की ओर्डित रिपोर्ट का परिछण करती है समिती प्राक्राण समिती लोख्ण समिती कोई नहीं इसका कारी क्या होता है ? कि राज इसतर पर कोई भी सारजनिक अपक्रम है या फिर ऐसे सही होगी एक आई है उनमें कितनी आई हुई, कितनी बै हुई, इसका पूरा विवरण तयार करता है कौन, CAG, CAG विवरण तयार करता है, अब CAG विवरण तयार करने के बाद राश्टपती को अपनी रिपोर्ट सौपता है, राश्टपती को अपनी रिपोर्ट सौपता है, और राश्टपती इस में सौपा जाएगा तो एक समिति होती है लोक लेखा समिति होगा लोक लेखा समिति होती है जो पूरी जाज करेगी कि जो इसने रिपोर्ट सौपी है कि भारत के संचिन नित से इतना पैसा निकाला गया, यहां पर व्याय हुआ, यह सही है कि नहीं, इसकी जांच के लिए लोक लेका समित गठित की जाती है, 22 सदस्य समित होती है, जिसका गठन जो है लोक सभा अध्यक्ष करता है, अध्यक्ष करता है, इसमें कोई मंत्री सदस् नहीं होंगे, साथ ही बरतमान में जो विपक्ष का नेता होता है, वो इसका अध्यक्ष होता है, और अगर बात किया जाए तो एक साल के लिए गठित होती है, हर साल यह गठित होती है, और 1962 में पहली बार गठित होती है, 1962 में पहली बार इसकी संगल्बना को लाया गया था आख तरने एंटे नहीं होती है और वास दासी होती है लोक सदस्द से भी राज्जी सबसाचार से भी सामेल होते हैं रेकिन इसका कार्य क्या होता है जो C.A.G. ने अपनी रिपोर्ट सोफ़ी है उसको क्या करना है? उसकी जांच करना कि संचिन दिससे जो पैसा निकाला गया है उस में कोई भर्षटाचार तो नहीं हुआ है उसमें कोई घोटाला तो नहीं हुआ है यही चीज यह जांच करती है और कई सारे रिपोर्टों को आगे चलके इसने उजागर भी किया है, आपने कई सारे घोटालों का नाम सुना होगा, जिसमें जो CAG के साथ लोकली का समित का बहुत बड़ा योगदान होता है। तो संसदी कारियों को संचालित करने के लिए बेतर रूप से संचालित करने के लिए समय समय पर विभीन समितियों के गठन किया जाता है। ये रोक सभा के आदिन नहीं आती है। जिसका सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन D. अगला प्रशनाते हैं निमलेकित में से किस समित में राज्य सभा का प्रतनिजित नहीं होता है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन है लोक लेखा समित, ऑप्शन B सहारुजनिक क्रमो की समित, ऑप्शन C आकलन समित या ऑप्शन D सरकार की आस्वासन समित। कई सारी समितिया होती है और ऑर यहां पर पूछा गया है ज preparationा क्यों समित व्हें के आकलन में राज्य सभा की सभा समित स een नहीं होते हैं तो इसमें पढ़ा लोग होते हैं जिसमें 15 लोग सभा से और 7 राज्य सभा से सामिल होंगे सारजिनिक उपक्रमों के समित के बात करें तो इसमें भी 22 सदस सामिल होंगे 22 सदस वही 15 लोग सभा से 7 राज्य सभा से अगर आकलन समित की बात करें तो 30 सदस से होते हैं 30 member होते हैं और सबसे बड़ी समित यही मानी जाती है और cable कहां से सामिल होते हैं तो लोकसभा से राजसभा के इसमें सामिल नहीं होते हैं तो हमारा सही उत्तर क्या होने वाला है आपका आकलन समित आकलन इसी को प्राकलन समित होती है जो आर्टिकल 113 होता है, उसके तहत गठित होती है, यह भी क्या होती है, वार्षिक समीती होती है और संसदी समीती जो नियंत्रन है, उसमें महाथिपूर भूमी का निवाती है, सरकार की आस्वासन समीती की बात किया जाए तो आश्वासन समीति दोनों राज्य सभा और लोग सभा दोनों में गठित होती है और लोग सभा में इसमें 20 सदस्यों होते हैं राज्य सभा में इसमें 10 सदस्यों होते हैं तो इसका सही जबाब हो जाएगा हमारे option है, दोनों सदनों के सदस्यों से, राज सभा के सदस्यों से, लोग सभा के सदस्यों से, या उप्रोक्त में से कोई नहीं, तो बड़ा ही आसन सा सवाल था, इसका सरी जवाब क्या हो जाएगा, लोग सभा के सदस्यों से, अगले प्रश्ण पर आते हैं, अगला प्रश समित की हो तो पुरा जोखा करती है और अगर सार्जनिक की समेत करें तो ये संबन्धित होती प्रतीत हो रही हैं विट्टी सेवाओं समंदित-प्रतीत हो रही है कही жांड़ी निय्म लिखित oso कौन संशड के इस्थाई समित 맛있 समित दो लोक लेखा समीद, option B, आकलन समीद, option C, पिछड़ा वरगे की कल्यार समीद या option D, सारवजिनिक उपकरम समीद, तो देखिए यहाँ पर आपको इल्मिनेशन मैथेड का प्रयोग करना पड़ेगा, आपने चर्चा में आपको सुन लिया कि लोक लेखा समीद, इस्थाई सब्सक्ति, फिर आसवजिनिक उपकरम समीद, आपने थो नाम सणा होगगा, तो वो भी गठित होती है, तो वो सब्सक्ति समीद यहाँ और विक्तिवियों होती है लेकिन पिशला बरकल समित कोई स्थाई समित नहीं होती है कि अगला है सारजनिक समित अपनी व्याख्या प्रस्थत करती है हमारे ऊप्शन है और प्रधान मंतरी को तो इसका सई जबाब हो जाएगा और सने संसत को अच्छा एक चित ध्यान बलकि जो संसद का सभापती होता है जो संसद का अध्यक्ष होता है जिस सदन का अध्यक्ष होता है जिस सदन का सभापती होगा उसको सौपेगा उसका आर्थ है कि जो सदन है उसको सौपेगा यहाँ पर चूकि आपको लोक सभा अध्यक्ष नहीं देखने को मिल रहा है तो इसलिए इसका सही जबाब क्या हो जाएगा संसद को हलां कि संसथ के पटल पर रखने के लिए किसको सबसे पहले दिया जाता है जो उसका अध्यक्ष होगा जो उसका सभापति होगा तो इसका सही जवाभ हो जाएगा संसथ को अगला प्रشन है लोक लेखा समीट की रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है हमारे option है लोक सभा में. Option B राष्ठपती कार्याले में. Option C वित्प मंतराले में. Option D प्रधान बंतरी कार्याले में. तो लोक लेकी समित अपनी रिपोर्ट काहँ पर प्रस्बत करेगी? लोक सभा में. एक बहुत ही आसान सा सभाल के. अधा कि राष्ट पति कार्याले में वही रिपोर्ट सौपी जाते हैं जो समबैधानिक आयोग होते हैं जो समबैधानिक की काईया होती है वो अपनी रिपोर्ट हमेशा किसको सौपती है आपके राष्ट पति को जैसे अगर मैं बात करूं को अभी निर्वाचन आयोग काफी प्रधान मंतरी कारयाले में नीत आयोग को नाम सुना होगा आपने, तो नीत आयोग कोई भी काम करता है, तो PMO में उस चीज की रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है, फिर उसके बाद वो संसत के पटल पर रखी जाती है, मंतरी परिसत के माध्यम से. अगला प्रशन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए, लोग लेखा तथा सारजनिक उपकरम की समितियों से राज्य सभा के सदस्य भी सम्मंदित होते हैं, जबकि प्राकुलन समित के लिए सदस्य केवल लोग सभा से ही लिये जाते हैं, दूसरा है, संसदी कारे मंतराले कु समित के निर्दैसन में कारे करती है, तीसरा है, विभिन मंतराले में भारत सरकार्द वर गटि समितिया, परिसाद, मंदलो एवं आयोगे के सदस्यों को संसदी कारे मंतरी नामित करता है, अब इसके आधार पर आपको उतर देना है कि कौन सा सही है तो देखिए बिल्कुल बात सही है कि जो लोग लेका समित होती है और सावजिनिक उपकरम की समित होती है उसको दोनों सद्वनों के सदस्य सामिल होते हैं प्राकलन समित में केवल लोग सबा के सदस्य सामिल होते हैं यह बिल्कुल बात सही है और अगर संसिधी कारे मंत्रालिय को संसिधी कारे मन्त्री नामित करता है तो यह भी इस संसिधी कारे मंत्री हमारा उत्तर क्या हो जाने है अगला प्रश्ण है संसत की लोग लेखा समित का प्रमुक कार्य है हमारे उप्सन है उप्सन है सासन के वित्ती लेखा एवं बिन्यमन तथा कम्ट्रोलर एवं आडिटर जनरर की इपोर्ट का परिच्छड करना अगला है अगला है निमल के कतनों पर विचार कीजिए लोग लेखा समित का अध्यक्ष लोगसभा अध्यक्ष द्वारा नियुक्त किया जाता है लोक लेका समित में लोकसभा सदस्य, राजसभा सदस्य, तथा उद्योग तथा वियापार के कुछ जाने वाने व्यक्त भी समलित होते हैं उप्षित कुछनों में इसे कौन साय से सही है हमारे उप्षन है केवल एक, B, एक और दो दोनो C, केवल दो, या D, ना तो एक, ना ही दो तो इसका सही जवाब हो जाएगा उप्षन A, जो मतलब आपका केवल एक है, वो सही होगा क्यों, क्योंकि पहली बात तो बिल्कुल सही देखने को मिल रही है कि लोग लेका समित पे अध्यक्ष का चुना और लोग सभा अध्यक्ष करता है लेकिन इसमें ये बात तो बिल्कुल सही है यहां तक कि इसमें दोनों संदनों के सज़स सामिल होती है लेकिन वो द्योगत थब अपार कि कुछ जाने माने विक्तिश होंगे ऐसा कहीं भर भी समबैधानिक रूप से या संसेजी नियमा वली में नहीं लिखा गया है तो हमारा जो उप्सन एक है वो सही होने वाला है भारती संसत की सबसे बड़ी समिती कौन सी है लोग लेका समित, प्राकलन समित, लोग उपकरम समित या याज का समित इसका सही जवाब हो जाएगा आपका लोग, सुरी प्राकलन समित, आप्शन भी प्राकलन समित, तीस सदस से समित होती है लोग सबा के पूरे मिम्मर होते है कोई भी मंत्री इसका सदस नहीं होता है मंत्री सदस नहीं और एकल संक्रमणी मत्प्रानली स्चुना जाता है एक वर्स इसका कारेकाल होता है एक वर्स इसका कारेकाल होता है अगले प्रस्ट पर आते हैं निमनिम लेकित में से कौन सार सारजनिक ब्याई पर संसदी नियंत्रण का अंग नहीं है हमारे option है लोक लेखा समित भारत का नियंद्रा एवं पहाले का परिच्छक, C प्राकलन समित या D सार्वजनिक उपक्रम समित तो देखे अगर इन अप्सनों में देखा जाए तो लगबख सभी जो है सार्वजनिक ब्याक के संसदी नियंद्रान का भाग है लेकिन तीन चीजह प्रत्यक्च रूप से संसदी संसदी के भाग हो जाती तो यह राष्ट्पटि की द्वारा नियुक तो ऐसा पद होता है जिसके पास संसदी नियंद्रण जैसी कोई विसेश सकती नहीं प्राप्टेबल कि इसका क्या कहता है इसका काम होता है कि audit त्यार करना ले खांकन करना कि कहां पर पैसा गया है कहां से पैसा आया है यह तो ना कुछ कर सकता है ना तो रोक लगा सकता है नो अपने सुझाओ दे सकता है बस सब तै करता है क्युत सभिनिक उपकरम समिधि जो सार्वजिनिक होती है गडर्मन कंपनीयां होती है उनके संबंद में कहां परिसा कितना लगाया गया इंकम हुई यह सब की निगरानी कौन करता है सार्जिनिक उपकरम समिति तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा option B भारत के नियंतरा को एवं महालेखा परिच्छक अगला प्रस्टन है भारती संसद किस रिट से प्रसासन पर नियंतरान करती है तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A संसदी समितियों के माध्यम से बहुती आसान सवाल था अदिकी संसदी समितियों को बहुत बड़ा योगदान होता है जब भी कोई विधेयक परस्तुत किया जाएगा जाए साधारन विधेयक हो या वित्य विधेयक हो उसमें धन विधेयक को छोड़ कर तो उसके समन्द में क्या गिया जाएगा कि प्रथम बाचन के उपरान दुतियी वाचन जब होता है तो उसमें समित के गठन किया जाते हैं और समित ये दूती वाचन में पूरी जाच करती है कि कहां पर किस प्रकार से चीजे संचालित हो रही है और कौन से जिसमें कमी आने वाली है कौन से चीज सुधार करने की आवश्यक्ता है फिर आगे चलके उसमें तर्थी वाचने फिर से चर्चा होते फिर उसको पारित करवा दिया जाता है तो समित्यों का बहुत बड़ा योगदान होता है संसदी करवाही में अगला प्राशन है भारती संसदी समुख के संदर में निमलिकित में से कौन सा कथन ये कथन सही है यह एक स्वायत संसथा नहीं है अप्सन दो संसद के पूर्व सदस इसके सदस से बन सकते है अप्सन दो लोक सभा का उपाध दожет ता राज सभा का उप सबस प्लाबवति समुख के पदेन उपाध देख्छोते आँ तो तो देखी यह यह गठित की गएती संबिधान सभाः के दौरान और संबिधान सभा के दौरान गठिद करने के दौरा इसको 1949 में लागू किया गया तो इसको भी मूर्दि रूप प्रदान किया गया लेकिन यहाँ एक कैसी समित्य होती है सुएत रूप से कार करने वाली समित्य होती है तो पहला जो कथन है वो गलत हो जाएगा संसत के पूर्व सदस्성을 इसके सदस्स соihin बन सकते हैं तो या बात जो होती है बिलकुल सही होती है संसत के बरतमान से निधारित रास्वी दे करके ग्रहन कर सकते हैं और यह उसके पूर्व सदस्स रास्ट करके इसमें जीवनपरियन τक के लिए ऐसोदस्ता ग्रहन कर सकते हैं ऐसे प्वस्ता की गई है थे तीसरा ओप्शन है कि लोगसभा को अध्यक्ष होता है इसका अध्यक्ष लोगसभा अध्यक्ष होता है यह प्रिशन पूछा गया था च्छती गड़्व जो option 2 है इसको सही नहीं माना था केवल 3 को सही माना था तो यहाँ पर देखिए option D केवल 3 है लेकिन जो सही उत्तर होगा इसका 2 और 3 दोनों सही है लेकिन option में कहीं पर ऐसी विवस्था नहीं की गई है कि 2 और 3 दोनों सही है इसलिए केवल D जो है सही उत्तर माना जाता था लेकिन आप इसमें अपने स्वभी एक का प्रयोग कीज़ेगे थोड़ा confusion वाला प्रशन है तो ऐसे प्रशन है जो कि पूछे गए हैं इसलिए मेरा फर्ज था कि आपको ऐसी चीज़े बता दी जाए तो ज़्यादा परिशन होने के अवश्च्ठा नहीं है जो भी विवादित प्रशन होते हैं वो भी ज़्यादा आने की संभाबना नहीं होते है और आपको PSC के आदर तो पता है कि वो फिर एक प्रश्ण के दो अर्थ उत्तर दे देता है नहीं तो उसको ज़्यादा पसंद नहीं आए न आप तो डिलीट भे कर देगा तो ऐसे प्रश्ण पूछ जाने की ज़्यादा संभाबना नहीं है बस चुक्छा गया है इसलिए यह की जवाब हो जाएगा option C बिठल भाई पटेल बिठल भाई पटेल 1950 में केंद्री विधान सभा के पहले भारती अध्यक्ष उने जाते हैं पहले भारती अध्यक्ष आपको कमेंट में बताना है यहां पर एक प्रश्ण और मैं निकाल देता हूं कि 1921 में जो यह केंद्री व विधान सभावनी इसके पहले अध्यक्ष कौन थे पहले अध्यक्ष उपाध्यक्ष में बता दूँगा आपको कि भारती थे सत्यनराण सिना लेकिन पहले अध्यक्ष कौन थे यह आपको बताना है सत्यनराण सिना इसके उपाध्यक्ष थे आपको बताना है कि पहले अध् प्रश्टे उसका उत्तर क्या होने वाला है बिठल भाई पटे अगले प्रश्वे आते हैं भारती संसद का सचिवाले संसदी कारिमंत्री के आधिन है और राष्पत के आधिन है और यहाँ पर कुछ ऐसा आ जाता कि संसद के आधिन है तो बात सही हो जाती संसद के आधिन है बास्तविक्ता में है आर्टिकल 98 भारती संसदी संसदी सचिवाले की बात करता है और यह कहता है कि दोनों सदनों के लिए प्रिथक प्रिथक सचिवाले होंगे अब सचिवाले की जो अध्यक्ष होते हैं महा सचिव इनकी नियुक्त की लोगसभा के सचवाले के लिए तो अभी आपने नाम सुना होगा प्रमोद say, चंद्रमोध्य जो राजिसभा के सचवाले के महाशचिव है विसी प्रेकार उतपल कुमार जो है आपके लोग जुए से बताईए इसका कमेंड में जवाब बताईए इसका सही जवाब हो जाएगा option B नियाइक समिख्षा से देखिये कोई बे कानून अगर संसत द्वारा बनाया जाता है संसन ने कोई कानून बनाया यह जैसे अभी चर्चा में आपने सुन बॉंड को बनाया गया था, एक कानून बनाया के तरह लाया गया था, 2017 में और 2018 से उसको लागू किया गया था, जिसके दहात राजनेतिक जुद्धाल होते हैं, उनको जंदा प्रदान किया जाता था, चंदे में पारदरिस्टा आ सके, इसके लिए य कर दिया गया, 2024 में इसको असंबैधानिक करार कि दे दिया गया, साथ ही, SVI और इलिक्सन कमिशन को इनिर्देश दिया गया, कि इनिश्चिस समय सीमा पे अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करें, कौन सी जो राजनेतिक पार्टी है, किस विक्ति से और किस संस्था के द्वारा कितना चंदा पाई है, इसका संपूर्ण विवराण पस्तुत की जाए, तो सरकार ने कोई कानून बनाया, लेकिन सुप्रीम कोड ने उसको लिए क्या कर दिया, उसको असंबैधानिक करा दिया, मतलब क्या है, उसके संप्रभुता पे प्रतिबंध लगा रहा है, तो ये कि कोई भी विदी कानून इसके संबन्द में लाए जाते हैं, जिससे संबिधान के मनो भावना को, मनो भाव के या मूल भाव को ठेस पहुचती है, तो उसको वो असंबैधानिक करार दिया जाता है, और ये जो अभी मैंने मिनिर्वा मिल्स बाद की चर्चा की थी कुछ देर तो जनता है, संबिधान है और सरकार है, अगला है भारती संसद का स्वण जैंती समारो मनाया गिया था, हमारे वाप्सन है, 11.1997 को, 15.1997 को, या 26.2002 को, या 13.5.2002 को, तो कि संसद की बात हो रही है, तो प्राथ्मिक चुनाव कब हुए थे आपके, 1912 में और मई 1912 में इसकी प्रथम बैठा कुई थी, और मई 1952 से 50 साल जोड लिजे, तो 13.2002 को, 50 साल पूरे हो रहे हैं, तो संद जैंती कम मनायी गई, 13.5.2002 को, अगला प्रशन है, भारती राजनीती के संदर में निम्रखित में से कौन सा कथन सही है, हमारे वाप्सन है, नीतियायोक की जवाब दे ही, संसत के प्रती है, और राश्टपती संसत के किसी एक सदन के सत्रा धीन ना होने पर अध्यादेश जारी कर सकता है, और उप्सन C, उजदम नियाले के नियाधिस के रूप में नियुक्त होने की नियुक्त होने की नियुनतम आयुक 40 बरस है, उप्सन D, राश्टी विकास परिशद, केंद्री वित्त मंत्रीत और सभी राज्यों के मुख्य मंत्रू से ही गठित होती है, तो इसका सही जबाब क्या होगा, उप्सन B, कि राश्ट पती संसत के किसी सदन के सत्रा धीन होने पर ना होने पर, या फिर दोनों सदनों के सत् देश जारी कर सकता है, आर्टिकल एक सो, तेवीस का प्रयोग करते हुए, लेकिन अगली बैठक के, अब जेकिए, जो सत्रों के बीच में मैक्जिमम गैप कितना हो सकता है, छे मां के, तो छे मां मैक्जिमम गैप, प्लस, बैठक स्टार्ट होने के, छे सप्ताहबाद, मतल यह बात होगे किसके संबंध में? आपकी प्रस्टिक वां बाइस के संबंध में. तो क्या हो सकता है सुप्रीम कोड का जज बन सकता है कोई और मैक्जिमम जो आई होगी वो 65 बर्स होगी यह ज़रू निधारत नहीं है राश्टी विकास परिश्द में आपके प्रधान मंत्री अधिक्सिता करते हैं उसके वत्रीक आपके विभिन राज्यों के मुख्य मंत्र और विभिन मंत्रालियों के मंत्री इसके सदस्य होते हैं अगले प्रश्ण है निमलिक कतनों का परिच्छन करें और नीचे दिये गए कूट का सही उत्तर चुनें संपत्ति का अधिकार अम्मूल अधिकार नहीं है दो राजिस सभा एक वित्ती बिल को रोक सकती है तीन भारतिय संविधान की प्रस्ताबना में 42 संविधान संसोथन द्वारा धर्म निर्पेश तहलोकतानतिक सब्दों को बढ़ाया गया या चार संसत के दोनों सद्नों में कोई विवाद लोक सवा अधिक्च की बिवस्था के द्वारा सुलजाया जा सकता है इसके आधार पर आपको उत्तर देना है कि कूट एक दो सही है एक चार सही है एक तीन सही है या दो तीन सही है ये बात बिल्कुल सही है कि संपत्तिक अधिकार को मूल अधिकार की स्रेणी में रखा गया है और ये कब रखा गया उसको कहा पर स्थापित कर दिया गया 300a में ये बात बिल्कुल सही हो जाती है राज्यसभा एक वित्ती बिल को रोक सकता है तो ये भी बिल्कुल सही है अब देखे वित्ती बिल दो प्रकार के हो सकते है एक साधारन होता है मतलब धन विध्यक होता है और एक होता है वित्त अब वित्य विध्यक जो है राजसवा को और लोगसवा के बराबर सक्ति प्राप्त है वित्य विध्यक के सम्मन में धन विध्यक को भी 14 दिन तक रोक सकता है 14 दिन तक रोक सकता है अब यहाँ पर देखिए लिखा है राजसवा एक वित्य विल को रोक सकता है तो ये बात भी बिल्कुल सही हो सकती है सही हो जाती है अब भारती संविधान के 42 में 42 में संसोधन द्वारा 1976 के द्वारा प्रस्तावना में तीन सब्द जोड़े गए एक तो सब्द धर्म निर्पेच दिख रहा है ये बिल्कुल सही है धर्म निर्पेच अन्ने जो सब्द जोड़े गए वो सब्द है आपका समाजवादी और अखंड़ता लेकिन यहाँ पर दिया गया है लोकतांत्रिक तो लोकतांत्रिक बाला सब्द नहीं जोड़ा गया था बलकि धर्म निर्पेच समाजवादी और अखंड़ता वाली सब्द जोड़े गए थे तो यह कथन क्या हो जाएगा तीसरे नंबर कथन क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा बलकि एक और दो बिल्कुल सही संसत के दोनों सदिव में या यी विवाद के स्थितीव निहीं सब्दम के राष्ट पति को यह कुई असक्ति प्राफ्द ही को अगले आते हैं संसदी प्रक्रिया में गिलोटिन का क्या अर्थ है अब आपको में बता दू गिलोटिन एक हतियार हुआ करता था फ्रांस में तो फ्रांस किरांती के टाइम पर काफी चर्चा में रहा था गिलोटिन में क्या होता है कि बीच में एक व्यक्ति को बेठा दिया उपर से जाता है और उसके गिलोटन का होता है कि यहाँ पर वही चीज़ पूछे गई है कि कोई यह प्रस्तुत किया जाता है कोई सरकार कोई ऐसे अनुमोदन प्रस्तुत करवाती है संसंद में विपक्ष क्या करता है उस पर कटावती प्रस्तुत आता है या फिस संसद के सदस से क्या करते हैं उस पर कटावती अपनाते हैं और यह कटावतीया कई प्रकार की होती है कटावती एक होती है नीतिगत एक होती है सांकेतिक नीतिगत होती है कटावती सांकेतिक होती है और एक नीतिकत होती है, सांकेतिक होती है, एक और कटोती होती है, अभी ध्यान नहीं आ रहा है मुझे, मैं आपको बता दूँगा, पर देखिए, जब भी इस प्रकार की होती है बाते तो उसमें क्या किया जाता है, बहस होती है, मद्दान होता है, कि बिविन बिविन मुद् यह ज़्यादा चर्चा को आगे नहीं बढ़वाता है वह क्या कर बाता है कि चर्चा को ही पर समाप्त करबा के एक साथ मद्दान कर बा देता है इसी को बोलो जाता है गोल्ड गिलोटिन अगला है अब देखिए जो प्रस्न है यह आई-एस की परिच्छा में पूछा गया था मतलब जो आपका यू-पी-एसी होता है उसे पूछा गया था और यह आपके 2004 के प्री परिच्छा में पूछा गया था इतना इंपोर्डेंट नहीं है उसमें के करेंट के मुद्य को रख के बनाया गया था लेकिन अभी हाली में आपने एक विसाय सुना होगा अब इस्वास प्रस्ताव संबंदित काफी चर्चा में रहा था कि जो अभी राजागे की सरकार है मतलब एंडिया की सरकार है उसके प्रावधार्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर्चर् जिसमें ये कहा जाता है कि क्या होगा कोई मुद्धा विपक्ष द्वारा खड़ा कर दिया जाएगा तो उस पर क्या होगी पहले बाद विवाद होगी बाद विवाद के बाद उस पर होगी क्या सरकार में मद्दान होता है और मद्दान में माल लीजे कि मद्दान पास हो जाता है, पास हो गया, मद्दान में जो सरकार के बिरुद्ध मद्दान पास हो गया तो सरकार गिर जाती है, सरकार गिर जाती है उस दोरान भी और अभी कुछ दिनों पहले भी काफी चर्चा में रही थी हलाकि इस पुंटतर होगा वो एत अथार दोनों साति है और एकी सही व्याख्या करता है इस वाइज जवाब ये हो जाएगा लेकिन आप नोग यहां परिशान नहीं होना है बस आप नियम 184 को द्या पुछा जाता है क्योंकि इसमें क्या होते हैं मद्दान की प्रक्रिया पनाई जाती है लोगसबा के प्रक्रिया और कारिस अंचालन नियम के अंतरगत नियम 370 के आधिन लोगसबा की सदस्य दारा एक दिन में अजिक्तम कितने मामले उठाए जा सकते हैं अधिक यह बहुत इंपोर्टन उठाज है बहुत ही उच्छे लेबल का आपका तथ है ठीक है क्योंकि यह आपको रटना पड़ेगा नियम 770 के आधिन बर्तवान में कितने विशियों को सामिल किया गया है लोगसबा की बात हो रही तो लोगसबा के सदस्य एक दिन में कितने मामलों पर चर्चा कर सकते हैं तो पहले जो है 2005 के संसोधन में मामलों की संख्या बढ़ाकर 20 कर दी दे थी लेकिन 2015 में संसोधन किया गया और इनके संख्या कितनी कर दी गई 30 मतलब 30 मामले ऐसे हैं 30 मामलों पर क्या कर सकते हैं आप चर्चा कर सकते हैं पर दे तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीस अगला है भारत की संसत किसके या किनके द्वारा मंध्री पर्षत के कृत्तियों के ऊपर नियंतर रखती है हमारे उप्सने सब्सक्राइब प्रशनकाल के द्वारा उप्सन cone अनपूरक प्रश्णिक के द्वारा नीचे दिया गूट का सहीयोग प्रयोग कर उत्तर चुनिये केवल एक, दो और तीन, एक और तीन, ये एक, दो, तीन देखें, इस तगेन प्रस्ताव का अर्थ होता है कि अती महत्रफूर विशाई में आप चर्चा सुरू करना है तो जो बर्तमान कारवाही चल रही है, उसको रोख दिया जाएगा किसके माध्यम से रोख दिया जाएगा? लोगसवा अध्यक्ष के माध्यम से लोगसवा अध्यक्ष क्या करता है? कि अगर कोई महत्तपूर्पूर्विसय आ गया है, कि लोग हित में वह वह महत्तपूर्पूर्विसय की चर्चा आवच्छक हो गई है, तो जो बरतमान चर्चा चल रही हो, उसको रोक करके, वह उस परास्थाव को लाया जाएगा, इसी परास्था करने के लिए इस्थगन प कारवाही प्रस्टिकाल की बात करें तो प्रस्टिकाल जो प्राथम घंटा होता है प्रस्टम घंटा होता है किसी भी संसद्य कारवाही में उसमें मंत्रियों से विहन प्रकार के प्रस्ट पूछे जाते हैं उस पर जवाब दिया जाता है सवाल जवाब होते हैं और गई प्र तारंकित प्रश्ण ऐसे प्रश्ण होते हैं जो हरे कलर पे लिखे होते हैं हरे रंग से लिखे जाते हैं और इसकी ख्याख हस्यत होती है तारंकित प्रश्ण के कि उसका जवाब मंत्री को तुरंद देना होता है और इन प्रश्णों के उपर भी आप अनपूरक प्रश्ण प होते हैं जब इन प्रश्ण के बार एक प्रस्ण के जवाब के बारा कोई सवाल जवाब होंगे वो क्या कहलाएंगे अनपूरक प्रश् woll कहलाएंगे हैं इसलिए गो जाहिए उत्तर हो तारंकित प्रश्णों के विश्व में सही क्या है। नहीं के हमारे उप्सिन है उत्तर मौक की कर का स्था ये तो प्रश्ण में होता है ना कि तारंकित प्रश्ण में होता है तो मौकिक जो दे दिया गया तो यह बाला बिल्कुल गलत हो गया पूरक प्रश्ण पूछा जा सकते हैं यह बिल्कुल सही है पूरक प्रश्ण नहीं पूछा जाता है उत्तर पर बहस की जा सकते हैं तो बहस नहीं होगी बहर्स मतलब यह होता है कि आपना पक्ष्रे रख़ रहे हैं अपना पक्ष्रे रख रहे हैं किसी प्रगार के नियंकर उट मिपिला प्रश्ताऊ शलता है और यह पूरी का रवाहि जो आप्सन एक और थीन है वह सही होगी तो हमारे जो उत्तर होने वाला है option B, सही होगा अगले प्रस्टन है, कोटलती प्रस्ताव का उद्देश क्या होता है हमारे option है, option है, option है, सरकार की नीतियों पनियंत्रट करना option B, सत्ताधारी दल की कारवाही को रोखना या option C, बजट प्रस्तावों के खर्च में कमी का प्रस्तावों प्रस्तुत करना या D, सरकार के सभी वित्ती लेंदेन को निरस्त करना तो इसका सही जवाब हो जाएगा, बजट प्रस्तावों के खर्च में कमी का प्रस्तावों प्रस्तुत करना मैंने अभी इसके विसे में चर्चा किती, कटऊति प्रस्ताओं के विसे में मुकरूब छोप से मागे रखी जाती है जतनी अनुदान की माग निर्धारत की है, जितना खर्च निर्धारत की है इस ब羽ं अब उते रहे हैं तो यह सब क्या होती है ध्याना कर्शन सूचना के प्रावधान ने निम्लिकित में से किसके छेत्र को सीमित किया है अधिके ध्याना कर्शन सूचना होता क्या है पहले आप समझे ध्याना कर्शन संसदी कारवाही मानलीजे चल रही है और बहुत ही लोग महत्त की चर्चा करना आघष्यक हो गया है क्यों माली जए संसथ चल रहा है और बीच में ऐसा पता चला कि यूपी में बच बच बढ़ा दंगा दंगा हो गया फिर मध्द परदेश में बहुत बढ़ा दंगा हो गया मुद्दे का भिस साह और दंगे के मामला है तो उसके सदस्ट round का ध्यानलगकर्षित करने के लिए मंत्री या लोकसबास्ष सदस्ट जैसे स्थधगन प्रस्था होता था कि अत्यनती लोक महत्ट का भिस साय पूरी कारवाह की बंड़ कर दि जाती थी और केवल उसी पर चर्चा होती थी, उसी प्रकार से ध्यानाकर्षन प्रस्ताओं में भी उसी प्रकार की कारवाही को अपनाए जाएगा, लेकिन इसमें किसका योगदान रहेगा, लोकसवा के सदस्या मंत्री का, तो यहां पर क्या ध्यानाकर्षन सूचना का प्राधान निम हैं हमारे बजट का प्रस।ति करण बजट पर चरचा विन्यो कि बिदह को पारित करना विद्य को पारित तो जब भी कोई प्रसुत शब्सक्राम पर पर डियो लुवट करम होता समितिया घटित होती Нап löne ये पूरी एक प्रक्रिया पे चलता है जैसे बजट का प्रस्तुत किया जाना फिर उसके बाद होगी आम चर्चा या आम बहस फिर उसके बाद समीति गठित होगी जो जाच करेगी कि क्या जो अनुदान की माग है उस ही है कि नहीं फिर इन पर मत होगा मत्दान होगा मत्दान के बाद बिनियोग विध्यक को पारित कर दिया जाएगा फिर इसके उपरान बित्ती विध्यक को पारित किया जाएगा यह पूरा क्रम होता है, अब इसके बीच में जो चीज है उसको सामिल कर लो, जो चीज नहीं है उसको हटा दो, तो बजट का प्रस्तिकरण है, बिल्कुल है, बजट पर चर्चा है, तो बिल्कुल है, बिनियोग विध्या को पारित करना है, लेखा अनुधान नहीं है, तो य सही उत्तर होगा, अगला है, संसद में विधायन प्रस्ताव की पहल करने से पहले, भारत के राश्ट पत की पूर्व सुकृती आवश्यक है, एक नवीन राजी के गठन से सम्मंदित विध्याक पर, ऐसे कराधन विध्याक जिन में राज्यों का हितन हीत हो, राज्यों की स सही है, और प्यूक्त समीं सही है, तो देखे, अगर कोई भी नवीन राज्य गठ्ट किया जाना है, तो राश्ट पती क्या करेगा, राश्ट पत की पूरव अन मत से ये संस्द के समस्ध प्रस्त कि या जाता है, राश्ट पती अब उसके पास ही आधिकार होता है, तो कि पहला जो आप्सन होगा बिलकुल सही है ऐसे कराधान विदेक जिन में राज्य का हित्न हीत हो और माल लीजे कि कोई ऐसे अंतर राष्टि संधियों को लागू करना है कोई जैसे GST का एक मुद्द्दा था उसको लागू कुना है तो उसको धन विदेहक के रूप में प्रस्तुत किया गया तो ऐसे करा धन को पूर्व अनुमत से राश्ट्पत के पूर्व अनुमत से ही लागू किया गया तो ये बात भी बिल्कुल सही हो जाती है राज्यों के सीमा सीमाओं में बदलाओ करना है तो ये भी बिल्कुल सही है और धन विदेहक पर तो पूर्व अवश्यक होती ही है तो हमारी क्या हो जाएंगे चारों का थन सही है तो हमारा उत्तर हो जाएगा उप्यूक्त सभी अगला प्रशन है निम लिकित प्रश्बावों में से किसका संदर्वित संभंध संगी बजट से है हमारे option है निंदा परस्थाव, option B कटोथी प्रस्थाआ, option C धायान कर्शन प्रस्थाव, या option D स्थगण प्रस्थाव इसका सभी जवाब हो जाएगा कटावती प्रस्ताव में हमने काफी चर्चा कर ली है तो इसके संबंद में जादा कर्चर्चा करने की आवश्यक्ता नहीं है निंदा प्रस्ताव हमें सब विपक्ष के द्वारा लाया जाता है और किसी मंत्री या जो मंत्री मंदली कार्य है उसके खिलाफ लाया जाता है और निंदप्रस्ताओं में यह आवश्यक नहीं होता है कि सरकार को त्याग पतर देना पड़े लेकिन है निंदप्रस्ताओं पारित होने के बाद विपक्ष इस चीज़ की मांग कर सकता है कि अपन और अंतरिम बजट के बीच क्या अंतर है यहाँ पर पूछा गया है इस थाई सरकार लेखान मोदन के प्रावधान का प्रयोग करती है जबकि करवाहक सरकार अंतरिम बजट के बजट के व्याय पक्ष मातर से सम्मध होता है जबकि अंतरिम बजट में व्याय तथा आवती कहते हैं कि दोनों सम्रीत होती है उपयोत्ट कुणना है कि कौन से कथन सही है एंक कौन से कथन सही है केवल एक और दो केवल दो हूंना तो एक और नहीं दो मैं तो तUI सथाइस तो क्या होती है जो तरकार चल रही होती बर्तमान बर्त tariffs न द्दभाद का फ्रसटाव और कर सकती है अब अब वह किसके लिए होता है उसका एक क्या च्छा क्या कर ले आप ने तीन महींज़ों के खरचे के लिए लिए निधारइक कर लिए और अंत्रीम Bजट होता है वो यह कर विज़ा रही जाए उसके विज्र लेखा नुद्वान में केवल ब्याए परक्षे का बढ़नान होता है तो ये बात कहां पर देखने को मिल रही है तो दूसरा विकल्प तो सही है लेकिन पहला सही नहीं है तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा केवल दो सही उत्तर होगा अगले प्रशन है ब्याय का अनुमान किस रूप में भारती संसत के समक्ष रखा जाता है हमारे उप्सन है तदर्थ निद अनुपूरक अनुदान अतरिक अनुदान या अनुदान का अनुदान का अनुरोध बैक अनुम्पान किस रूप में संसत के समक्ष रखा जाता है तो क्या होता है अनुदान का अनुरोध होता है क्योंकि कोई चीज मागी नहीं जा सकती है कोई निदियक के लिए अगर पैसा निकालना है तो आप माग नहीं सकते हैं संसत से संसद से आप अन्रोध कर सकते हैं और संसद फिर इसका बार्ण कहां मिलता है आपको जो अनुच्यद 1132 है 1132 के तहाथ मिलता है कि अनुदान के लिए प्राकलंसमीद गठित की जाएगा और प्राकलंसमीद आने इदारिध करेगी कि किस निकाय के लिए, किस योजना के लिए, किस कारिप्रनाली के लिए, कितने धनकी आवश्चरकता है और संसद इस पर क्या करे, एक विन्योग विध्यक को परिद करे तो केवल अनरोध करती है, इसका सही जबाग क्या हो जाएगा, अनुदान का अनरोध अगला है आर्थिक सर्वेच्छन प्रतिवर्ष संसंद में प्रस्तुत किया जाता है हमारे option है आगामी वर्ष के बजट के प्रस्तुती करण के पूर्व आगामी वर्ष के बजट के प्रस्तुती करण के प्रस्चाथ option C, वित्विधयक के प्रस्तुनी करण के प्रस्ताथ या option D, उसका बजट के प्रस्तुनी करण से कोई सम्मंद नहीं होता है तो आपने देखा होगा कि जैसे बर्तमान में एक फर्वरी को बजट प्रस्तुनी किया जाता है उसके पहले 31 जन्वरी को आर्थिक सर्विच्छन प्रस्तुत किया जाता है तो इसका उत्तर क्या होगा कि बजट प्रस्तु करण के पूर्ब कर दिया जाता है तो सही उत्तर क्या हो जाएगा आप्शन A आगामी बर्स बजट के प्रस्तु करण के पूर्ब अगला प्रशने लेखा अनुदान संग सरकार को अनुमति परदान करता है हमारे उप्सन है उप्सन है सारजनी क्रेड लेने के लिए उप्सन भारती रिजर बैंक से धन उधार लेने के लिए उप्सन C राज्यों को अनुदान परदान करने के लिए और आप्सन डी निश्चित अबधी के लिए भारत की संचित निज्च से धन निकालने के लिए तो इसका सही जवाब हो जाएगा और आपको यह मैं बता दू कि जब भी बजट तैयार किया जाता है कि उसके सम्मन्न में एक विध्यक पास्त किया जाएगा उसको बोलते हैं आर्टिकल 114 के तहट विनियोग विध्यक और विनियोग विध्यक अगर जब तक पास्त नहीं किया जाएगा कुछ भाग निकाल लिया जाता है उसे कहा जाता है लेखा नुदान अगला प्रशना है लेखा नुदान बना है और इसका जिक्र कहां मिलता है आपका अनुच्छेत 116 में अधिके बिनियोग बिध्या का जिक्र मिलता है एक सचोधा में लेकिन लेखा अनुदान का जिक्र मिलता है कहां पर? चलिए अगले प्रशन पर चलते हैं यदि वार्शिक संघी बजट लोग सभा द्वारा पारित नहीं होता तो उसी स्थिती में कौन सी स्थिती होगी? उसे के संबन्द में प्रशन है हमारे उप्सन है बजट में संसूधन कर यह दुबारा पेस किया जाता है उप्सन B सुझाओ है तो बजट राज्जिस सभा को भेज दिया जाता है यह उप्सन C संघी वित्य मंत्री से त्याग पत्र देने के लिए कहा जाता है या D प्रधान मंत्री अपनी मंत्री पहिस्षत का त्याग पत्र पेस कर देता है तो देखें अगर कोई संघी बजट पारित किया जा रहा है उसका यह मतलब है कि वहां पर भहुमत की सरकार है और माल हिजए कि वो बजट पास नहीं हो रहा है मतलब सरकार में समर्थन अब समाप्त हो गया है और जब लोक सबह में किसी भी सरकार के समर्थन समाप्त हो जाएगा तो पूरी मंतरी परिशत क्या देना पड़ेगा इस्थीपा देना पड़ेगा तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा अगला है भारत की संसत के संदर में निमले कितकतनों पर विचार कीजिए गैर सरकारी बिदेयक ऐसा बिदेयक है जो संसत के सदस्य द्वारा प्रस्तुत किया जाता है जो निर्वाचित नहीं है किन्तो भारत के राष्टपति द्वारा नाम निर्दिष्ट है अप्शन दो हाली में भारत की संसत के इतिहास में पहली बार एक गैर सरकारी विद्यक पारित किया गया उपियुक्त कत्नों में से कौन साया से सही है option A, cable 1, option B, cable 2, option C, 1 और 2 दो ना, option D, ना तो 1 ना ही 2 तो देखें गैर सरकारी विद्यक ऐसे विद्यक होते हैं जो मंत्रियों के द्वारा नहीं पेस किया जाते हैं गैर सरकारी की बात कर रहे हैं मंत्री पेस नहीं करेंगे कौन पेस करेगा या तो सदस्य या विपक्च का सदस्य कोई भी पेस कर सकता है जो सदन का सदस्य है सदन का सदस्य से पेस किया जा सकता है लेकिन उसमें ये कहीं पर विजिक्र नहीं लिका है कि वो राष्टपती द्वारा नाम निर्वाचित नहीं है ऐसे विक्ति करेगा ऐसे विक्ति पेस नहीं कर सकते हैं तो जो option एक है जो कथन एक है ये क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा दूजरा है हाली में भारत के संसत के इतिहाद पहली बार एक गैर सरकारी विधेयक पारित किया गया तो ये बिल्कुल बात सही नहीं है कि अभी तक 1952 से अभी तक लगभग 14 से अधिक गैर सरकारी विधेयक प्रस्तुत किये जा चुके हैं पास किये जा चुके हैं तो हमारा जो दोनों कथने वो गलत है तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा option D सही उत्तर होने वाला है तो ये भी गलत हो गया वो भी गलत हो गया तो उत्तर हो जाएगा option D अगला है निम्रकित में से कौन सा सब्द या सब्द वली भारत के संबिधान में उल्लकित नहीं है हमारे option है वार्षिक वित्ती विवरण, विनियोग विधेयक, उपसंसी बजट या option डी भारत की संचित नीधी तो देखे, बार्षिक वित्ती विवरण का जिक्र मिलता है आपके 112, 12 में विनियोग विधेयक का मिलता है 114 में बजट सब्द का जिक्र नहीं मिलता है, ये केबल, हम निउस्पेपर और संसिद्र जो कारवाही होती है, उसके दौरान सुनते है जो एक फ्रांसीसी सब्द है, फ्रांसीसी सब्द में इसका अर्थ होता है, फ्रेंच भासा में इसका अर्थ होता है चमडे का थैला, इसका संबिधान में कहीं पर जिक्र नहीं मिलता है संबिधान में इसका वर्णन नहीं मिलता है तो हमारा उत्तर क्या हो जाने वाला है भारत की संचितनित का जिक्र मिलता है आपके 206.6 में 206.6 में इसका जिक्र मिलता है जो केंद्र और राज्जी की संचितनित की बात करता है अगला है बजट पर संसत के नियंतरन के विशे में निमलिखित में से कौन सा बात सही नहीं है बजट के निर्मार में संसत कोई हाथ नहीं होता है option B संसत को समय कित निधी पर प्रभारी तव्याय को बढ़ाने की सकती है option D option D यहाँ पर आपको बताना है कौन सी बात सही नहीं है तो इसका सही जवाब हो जाएगा option B अच्छा ये बात मिलती है आपको 113.1 में जिसमें ये मिलता है कि प्राकलन समीत क्या करेगी प्राकलन समीत है एक अनुदान की मांग का की वित्में भी अनुदान प्राप्ट हो सके इसके समंद में अनुदान अपने प्रस्तृद करेगी लेकिन कभी भी यह नहीं किय सकती है कि वह अनुदान बढ़या दिया जाए उस अनुदान को आप बढ़ा दिया जist अगला है राज्य सवा में धन भी देयक प्राप्त होने के कितने दिनों के अंदर इसे लोक्सवा को आपस दिया-जाना चाहिए आरे option ए 12 दिनों के अंदर, option B 14 दिनों के अंदर, option C 16 दिनों के एंदर या option D 18 दिनों के अंदर उसका सही जवाब हो जाएगा आपसन भी शौदा दिनों के अंदर देखे धन विध्यक के सम्मन्द में जो पूरी प्रक्रिया का जिक्र मिलता है वो प्रक्रिया लिखी है प्रक्रिया 109 में और धन विध्यक की जो परिभासा है परिभासा वो लिखे है आपकी 110 में और वित्य विधियक का जो जिक्र मिलता है, यहां दीजेगा, वित्य विधियक का जिक्र मिलता है, उसका जिक्र मिलता है 117 में, यह कुछ संबंधित अनुच्छेद है, जो धन विधियक और वित्य विधियक के संबंध में रखते हैं, अगर प्रशन ऐसा भी पूछ लिए ज वित्य विध्यक में कौन से धन विध्यक होंगे और कौन से धन विध्यक नहीं होंगे, वित्य विध्यक वन क्या होता है, वित्य विध्यक दो क्या होता है, इसकी चर्चा कहां पर मिलती है आपको 117 में, अगला है निमने क्रिया विधियों में से कौन सी ऐसी धन विध्यक को अंगेकार करा लेगी जो एक बार लोकसभा द्वारा पारित किया जा चुका हो किन्तो राज्जिसभा द्वारा संसोधित किया गया हो यह राश्टपति को जाएगा उप्सन बी लोकसभा की बैठक में भाग लेने बाले यह पारित समझा जाएगा यह लोकसभा इसे दोबारा संसोधित को स्विकार करते हुए पास कर दे तो इसका सही जबाब हो जाएगा उप्सन डी क्योंकि आप सभी को पता है कि धन विद्यक के सम्मन्ध में अब ही हमारी इतनी सारी चर्चा हो चुकी है तो हमने बहुत सारी चर्चा कर ली है कि धन विद्यक के सम्मन्ध में जो राज्य सभा होता है उसकी सक्ति बहुत सीमित होती है वो अपने संसोधन के सुझाओ तो दे सकती है लेकिन वो लोग सभा के उपर है कि उस संसोधन को स्विकार करे या स्विकार ना करे या हूँ वहू जिस प्रकार से उसने राज्य सभा को भीजा था वो ऐसा ही पारित क अगला है कोई विद्धियक जिसमें केबल ब्याई अंतर विलित है अंतर वलित है और अनिच्छे तक 110 में बिनिर्दिष्ट कोई विसे उसमें समलित नहीं है ध्यान कीजेगा 110 में सम्मंधित विसे नहीं है हलाकि वो है किसे सम्मंद में व्याई से सम्मंदित है हलाकि है क्या एक वित्विद्यक है है वित्विद्यक लेकिन धन विद्यक नहीं है धन नहीं है ऐसे सम्मंद में लोकसभा और राजसभा क्या करता भी होता है उसके सम्मंद में आउप्सन दिये गये हैं केवल लोकसभा म विदेयक जो बित्त विदेयक होंगे और धन विदेयक नहीं होंगे, वो संसत के किसी भी सदन से पास किया जा सकते हैं, ये एक सधारन विदेयक के समानी होंगे, और मालिजे इन में बिवाद की सिति खड़ी हो जाती है, कि किसी सदन द्वारा इसको पारित नहीं किया जा सकत है तो हमारा option B सही जवाब होगा अगला है धन्विद्यक कहां पुरा स्थापित किया जाता है हमारे option है लोक सभा में option B राजी सभा में option C दवनों सद्नों की स्विंग तो बैठक में option D उप्युक्त में से कोई नहीं तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A लोक सभा में बहुत ही आसान सा सवाल था कि धन्विद्यक पहली बार कहां प्रस्तुत किया जाता है तो कहां पर किया जाएगा लोक सभा में अगला है भारत के संविधान के अंतरगत एक धन्विद्यक को प्रस्तुत किया जाता है राज्यसभा में लोक लेकर समित में C लोक सभा में यह D लोक सभा तथा राज सभा में एक ही साथ तो के प्रशन वही था बस थोड़ा सा यहां पर option घुमा दिये गए है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option C लोक सभा में तो दोस्तों ये हमारी जो संबंद में पूछे जा सकते हैं विविन पर इच्छाओं में कैसे प्रश्ण पूछे गए हैं उन समस्त बिंदों पर हम अपनी चर्चा को जारी रखेंगे तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहे और आगे क्लास से भी जुड़े रहेगे पुरानी क्लासों को देखते रहे तो आपकी तैरी आसान हो जाएगे तब तक के लिए नमस्कार